बिहार में शराब के अलावा कोई और खबर आपको अगर सुनने को मिल जाए तो आपको लगेगा कि हम आपको क्या बता रहे हैं। और हम भी लगातार ये प्रयास कर रहे हैं कि हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी का जो सपना है उसको पूरा करने में उनकी मदद करें। इसीलिए आए दिन आपको आकर यहां बताते रहते हैं कि बिहार में कहां से शराब पकड़ा जा रहा है और मुख्यमंत्री जी के भाषण में शराब कितनी बार बोला जाता है। बाकी पटना से खबर ये आई है कि एक गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड को शराब के साथ पटना के शास्त्री नगर थाने के शुभ यात्रा ओयो से गिरफ्तार किया गया है। भाई साहब वहां रंगरलिया मना रहे थे और कोई अन्य पोर्टल वाले ने तो ये छाप दिया है कि उस होटल में कलकत्ता से लड़की मंगाई गई थी और शराब और शबाब दोनों की पार्टी थी। हम दोनों में से किसी की पुष्टि नहीं करते हैं, लेकिन इस बात की पुष्टि जरूर करते हैं कि वहां से एक लड़का जिसका नाम पूर्णेंदु है और एक लड़की जिसका नाम जूली है, उसको कल रात को बिहार की पुलिस ने, Patna Police ने गिरफ्तार किया है। कहा यह जा रहा है कि पुलिस को यह गुप्त सूचना मिली थी कि वहां पर शराब और शबाब की पार्टी होने वाली है और पुलिस वहां पहुंच गई। पुलिस वालों के पहुंचने के बाद हुआ यह कि पूर्णेंदु साहब माफी मांगने लगे और माफी मांगते मांगते वो ये कह रहे थे कि शराब हम नहीं पिए हैं, लेकिन पुलिस वाले और समझदार हो चुके हैं। उन्होंने इतने लोगों को अब तक शराब के आरोप में पकड़ा है कि उनको पता है कि कौन पिया है और कौन नहीं। और उसके बाद ब्रेथ एनालाइजर मंगाया गया, पूर्णेंदु साहब की जांच हुई और यह पाया गया कि पूर्णेंदु जी ने शराब पी रखी है। उसके बाद होटल की तलाशी ली गई, उनके कमरे की तलाशी ली गई, तो वहां से शराब की एक बोतल, कोल्ड ड्रिंक की एक बोतल और उसके अलावा शराब में जो प्रयोग में आता है चिप्स पैकेट, भुजिया उजिया सब कुछ मिल गया। नीतीश कुमार ने यह साफ साफ कहा था कि सबसे ज्यादा शराब का जो तस्करी है वो न्यू ईयर के वक्त होगा। और आज से पांच दिन पहले मैंने ही आपको एक खबर बताया था ऑपरेशन न्यू ईयर के बारे में, जिसमें पटना की पांच एजेंसियां पहली बार एक साथ मिलकर शराब की तस्करी को क्रिसमस से लेकर न्यू ईयर तक रोकने का प्रयास करने वाली थी, जिसमें स्पेशल टास्क फोर्स था, एंटी लिकर फोर्स था और उसके अलावा कई अधिकारी थे जो एक साथ मिलकर न्यू ईयर में शराब की तस्करी को रोकने वाले थे। और अभी खबर यह आई है कि एंटी लिकर फोर्स ने, टास्क फोर्स ने शराब को पकड़ा है पटना के शास्त्री नगर थाना के शुभ यात्रा ओयो से। वहां पर पकड़ने वाले लड़के का नाम पूर्णेंदु है। बताया जा रहा है कि वो पाटलिपुत्र थाना के रहने वाले हैं और भाई साहब का टूर एंड ट्रेवल्स का बिजनेस था। वो अपनी गर्लफ्रेंड के साथ कोई कह रहा है कि आए थे और कोई ये कह रहा है कि कलकत्ता से किसी युवती को बुलाया गया था पार्टी करने के लिए। और उसके बाद जब पुलिस ने धर लिया और ब्रेथ एनालाइजर में यह पाया गया कि पूर्णेंदु ने शराब पिया है तो उसको पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया गया। जो वहां लड़की थी जिसका नाम जूली बताया जा रहा है, उनका भी ब्रेथ एनालाइजर से टेस्ट हुआ, लेकिन यह सिर्फ साबित नहीं कर पाया गया कि वो दारू पी हुई है, लेकिन फिर भी शास्त्री नगर थाना ने उनको गिरफ्तार किया है ये कहते हुए कि उन लोगों ने शराब रखा है।
बाकी अधिकारी साहब लोग ये कह रहे हैं कि इसमें होटल की संलिप्तता है, इसीलिए इस बात की जांच हो रही है कि होटल के मैनेजर ने क्या लड़की या फिर क्या दारू का प्रबंध किया था, और अगर इस जांच में होटल वाले दोषी पाए जाएंगे तो उन पर भी कार्रवाई की बात कही जा रही है। यहां खबर समाप्त होता है और यहां पर मेरा ज्ञान शुरू होता है। हमारा बस कहना इतना है कि पटना के बीचों बीच शास्त्री नगर थाना के एक ओयो में शराब कैसे पहुंचा? क्या आपकी पुलिस इतनी निकम्मी हो चुकी है कि जो बाहर के राज्य से शराब आ रहा है वो उसको नहीं पकड़ पा रही है? क्या आपकी पुलिस के पास जो शुभ यात्रा ओयो का गुप्त सूचना मिला था उसको ये गुप्त सूचना नहीं मिलता है कि कोई शराब बाहर से लाने वाला है और जाकर पीने वाला है, या फिर फलना चिलना आदमी जाकर शराब बेच रहा है? अगर आपको इसका गुप्त सूचना नहीं मिल रहा है, इसका मतलब ये कि या तो आप झूठ बोल रहे हैं या आप पैसा कमाना चाहते हैं। इसके अलावा कोई तीसरा ऑप्शन नहीं हो सकता है। आप लोग लगातार ये सुन रहे होंगे कि बिहार की पुलिस अन्य एजेंसियों के साथ मिलकर इस बात पर प्रयास कर रही है कि बिहार में शराब नहीं बिके, लेकिन अगर बिहार में शराब मिल रहा है तो इसका दोषी कौन है आप सोच लीजिए। साथ ही हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी का आदेश जो आया है वो भी सुन लीजिए। वो मंच पर खड़े होकर कह रहे हैं कि अगर आपको बिहार में नहीं आना है तो मत आइए, लेकिन बिहार में आकर आपको शराब नहीं दी जाएगी। भाई साहब, बाहर से आकर कोई शराब पी रहा है कि नहीं इसका जानकारी हमको नहीं है, लेकिन पाटलिपुत्र का पूर्णेंदु अगर शास्त्री नगर थाना के शुभ यात्रा ओयो में शराब का बोतल लेकर घुस जाने में सफल हो रहा है तो ये किसकी दोष है आपको बताइए। बाकी हम आपको शुरू से कहते आ रहे हैं कि रसगुल्ला को भी नीतीश जी एक दिन बैन करेंगे, बैन करेंगे ये बोलकर कि इससे डायबिटीज होता है, लेकिन हमको बस इतना समझ नहीं आता है कि शराब के उन बड़े और असली तस्कर को पुलिस क्यों नहीं अरेस्ट कर रही है, कि इस, इसमें किन नेताओं का हाथ है, इसका पर्दाफाश क्यों नहीं हो रहा है। और एक लड़का और एक लड़की के साथ एक दारू की बोतल को पकड़कर अगर पुलिस ये दिखाना चाह रही है कि उनके बहुत, उन्होंने बहुत बड़ा काम किया है, तो ये बिल्कुल गलत है। बाकी इस पर कल कोई भी अपडेट आएगा तो आपको हम बताएंगे। मेरा नाम प्रशांत राय है, आप Janta Junction देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।